हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम हड़प्पा सभ्यता के बारे में देखेंगे। तो चूँकि ये पहला वीडियो है तो ये इंट्रोडक्शन की कैसे एक प्राचीन शहर की खोज होती है और किस प्रकार से उन्होंने इस हड़प्पा सभ्यता का नामकरण किया। साथ ही जो मैप मैप के माध्यम से भी देखेंगे कि कौन-कौन से स्थल हैं और भी बातें करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एक प्राचीन शहर की खोज कैसे होती है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है इसकी। एटीन ट्वेंटी सिक्स में चार्ल्स मोसन मैसन एक अंग्रेज पश्चिमी पंजाब में हड़प्पा नामक गांव में आए। उसने वहाँ बहुत पुरानी बस्ती के बुर्जों और अद्भुत ऊंची ऊंची दीवारों को देखा। उन्होंने ये समझा कि यह शहर सिकंदर महान के समय का है। तो 1826 में सबसे पहले ये नज़रों में आता है। आगे देखते हैं 1872 में प्रसिद्ध पुरावेत्ता सर अलेक्जेंडर कनिंघम कनिंघम ने इस स्थान पर आए और उसे आसपास के लोगों ने उनको बताया कि हड़प्पा सभ्यता की ये ऊंचे ऊंचे टीले जो हैं हजार वर्ष पुराने शहर के अवशेष हैं। अपने राजा की दुष्टता के दुष्टता के कारण ये शहर नष्ट हो गया किसी कारणवश। तो ये एक ऐसे चले चला जाता है और फिर आगे जो कनिंघम है उन स्थान से कुछ पुरातात्विक वस्तुएं भी इकट्ठी कर लेते हैं, लेकिन वह इन वस्तुओं का काल निर्धारण न कर सके। मतलब उनका काल निर्धारण करने में वो सक्षम नहीं थे या फिर उनको कोई लिंक नहीं मिला कि उसका काल निर्धारण हो सके। उन्होंने सामान्य तौर पर यह माना कि संभवतः ये वस्तुएं भारत से बाहर की हैं, यानी कि उन्होंने जो भी वस्तुएं कलेक्ट की थी उन्होंने माना कि ये भारत की नहीं है, कहीं बाहर की हैं। इसलिए उन्होंने गांव के लोगों के इस मत से सहमति व्यक्त की कि ये शहर लगभग एक हज़ार वर्ष पुराना होगा, ऐसा उन्होंने अनुमान लगाया। फिर आते हैं 1924 में एक अन्य पुरातत्वविद जॉन मार्शल ने हड़प्पा के विषय में रिपोर्ट दी और एक लंबे समय से विस्मृत सभ्यता के बारे में लोगों को बताया। और फिर यहीं से शुरू होता है कि हड़प्पा सभ्यता जो है वो सभी के सामने आती है और उसका उत्खनन कार्य जो है वो आरंभ होता है। अब सभ्यता और नगरीकरण के बारे में देखते हैं कि, कि इतनी सारी खुदाई हुई है तो सभ्यता और नगरीकरण किन किन आधार पर हम इसको मानते हैं। तो नगरीकरण का अर्थ नगरों का उद्भव, सभ्यता का अभिप्राय इससे कहीं व्यापक है, किंतु यह एक ऐसे विशिष्ट सांस्कृतिक अवस्था की द्योतक है जो सामान्य रूप से नगरों और लिपियों से संबंधित संबंधित माना जा सकता है।
पुरातत्वविदों ने आकार और स्थापत्य के विकास के आधार पर कुछ नवपाषाण युगीन वस्तुओं को लिपि की अनुपस्थिति में भी नगरीय दर्जा दिया, जैसे कि जॉर्डन के जेरिको जो आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के थे, टर्की के सताल हुयुक ये सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में के थे। इन्होंने इस सभ्यता में लिपियों का अभाव था, लेकिन फिर भी इनको सभ्यता मानी गई है। आगे है, अब ये वाली जो सभ्यता है इनमें नगर मौजूद नहीं थे, लेकिन फिर भी इनको सभ्यता कहते हैं, जैसे मोसो अमेरिका की माया सभ्यता, ग्रीस की माइसीनियन सभ्यता। आगे है पेरू की इंका सभ्यता के पास वास्तविक लेखन प्रणाली मौजूद नहीं थी, लेकिन फिर भी इसको, इनको सभ्यता की श्रेणी में रखा गया है। तो नगरों को परिभाषित करने का सबसे पहले जो प्रयास किया है we garden child ने 1950 में किया है। नगर को सामाजिक विकास के क्रम में एक नई आर्थिक अवस्था के रूप में परिभाषित करते हुए उन्होंने सभ्यता को क्रांति की संज्ञा दी है। अब पहले ही उन्होंने नवपाषाण कालीन नवपाषाण क्रांति की तरह नगरीय क्रांति भी ना तो आकस्मिक थी और ना ही हिंसक थी। यानी क्रांति का जो जब शब्द आता है तो हमें लगता है कि क्रांति मतलब अचानक से परिवर्तन हुआ है, या फिर अचानक, या फिर कहें कि खून खराबा हुआ होगा इसी परिवर्तन के लिए। तो लेकिन यहाँ पर जो क्रांति शब्द है वो ना तो किसी हिंसक थी और ना ही कोई आकस्मिक परिवर्तन था, बल्कि ये सदियों से चली आ रही सामाजिक एवं आर्थिक परि परिवर्तनों की परिणति थी। बाद के दिनों में नगरीकरण को परिभाषित करने के संबंध में तीन अलग-अलग धाराएँ प्रचलित हुई। इसमें पहली है लिपि और लेखन भव्य स्थापत्य या सघन जनसंख्या जैसे गुणों को पहचान करने पर केंद्रित होती है। बस्ती का आकार, स्थापत्य जैसे सुरक्षा दीवारें अथवा पत्थर ईंटों का प्रयोग इत्यादि, नाप तौल की समरूप पैमाना जैसी ठोस विशेषताओं पर अधिक बल देती हैं। तीसरा, सांस्कृतिक जटिल प्रभावशील राजनीतिक नियंत्रण इत्यादि को भी उन्होंने जो तीन धाराएँ प्रचलित हुई हैं बाद में, वो ये तीन धाराएँ ये बताती हैं कि इनके आधार पर किसी भी सभ्यता को नगरीय सभ्यता या फिर उसको सभ्यता नगरीयकरण उस सभ्यता को नगरीयकरण की जो कसौटी है उसमें खरी उतरती है इन तीन के आधार पर। सभी विद्वान ऐतिहासिक प्रक्रियाओं के पलायन को अलग-अलग तरीके से समझते हैं। जैसे कि गार्डन चाइल्ड कहते हैं कि जीवन निर्वाह पद्धति, खाद्य अधिशेष उत्पादन, ताम्र कांस्य तकनीक, यातायात में चक्के वाले वाहनों का प्रयोग, बड़े जहाज, हल का प्रयोग इत्यादि इन्होंने महत्व दिया है। और मक एडम्स ने नगरों और उनके अंत क्षेत्रों के बीच के महत्वपूर्ण संबंध को नगरीय जीवन की समझ के लिए व्याख्यात किया है। यानी कि नगर और गाँव के बीच जो संबंध है, जो रिलेशनशिप है दोनों के बीच में, उनको इन्होंने बताया है और इसी के आधार पर नगरीय जीवन को समझाने का प्रयास किया है। सुयोग वर्ग जो है, इन्होंने कहा है कि, बताया है कि नगरों के इतिहास तथा विभिन्न साम्राज्यों के उत्थान पतन के बीच गहरे संबंधों को रेखांकित करने का प्रयास किया है। आगे उपरोक्त व्याख्याओं के अतिरिक्त नगरीकरण के विकास के संबंध में जनसंख्या वृद्धि, लंबी दूरी का व्यापार, सिंचाई तथा वर्ग संघर्ष जैसे कारकों को भी महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर किसी भी सभ्यता में ये सारी चीज़ें हैं तो ये माना जाता है कि वो नगरीय सभ्यता थी। अब आते हैं हड़प्पा सभ्यता के नामकरण की। हड़प्पा सभ्यता का नामकरण कैसे हुआ? इसको हड़प्पा सभ्यता कहना सही है या सिंधु घाटी सभ्यता या सिंधु या सरस्वती या फिर कांस्य युगीन सभ्यता, ये सारे नाम प्रचलित हैं। तो बारी बारी से देखते हैं कि कौन सा नाम इसको सही नामकरण कौन सा है। तो सबसे पहले देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। चूँकि यह प्रारंभिक स्थलों की खोज सिंधु नदी तथा इसकी सहायक नदियों के किनारे होने के कारण इसको सिंधु घाटी सभ्यता कहा गया। लेकिन अगर हम वास्तविक स्थल जो देखें, एक हज़ार बाईस हैं और 406 जो है पाकिस्तान में है 616 हिंदुस्तान में है। और अभी तक जो उत्खनन कार्य हुआ है वो 97 स्थलों में हुआ है, बाकी अभी बचे हुए हैं। तो हड़प्पा सभ्यता जो कि छः लाख अस्सी हज़ार ईसा पूर्व से आठ लाख वर्ग किलोमीटर के विशाल क्षेत्र में फैली हुई थी और ये त्रिभुजा आकृति में फैली हुई है। अगर हम देखें इसका फैलाव तो उत्तर में देखें तो मांडा और पाकिस्तान के मकरान तट पे सुख सुक्तांगेन जो है वो पश्चिमी वाला है। और पूरब में देखें तो आलमगीरपुर हिंडन नदी पर स्थित है, यूपी सहारनपुर ज़िले में। और दक्षिण में देखें तो सूरत ज़िले में मालवा। तो इस हिसाब से जो त्रिभुजा आकृति हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा भी अफ़गानिस्तान में शुर्तगोई और मुंडीगाग दो स्थान मिलते हैं। तो हमें ये भी इम्पोर्टेंट है और इनको याद रखना है, क्योंकि कभी कभी एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता, पूछ किया, पूछा हुआ है यूजीसी नेट में कि।
कौन से दो स्थल कौन से स्थल हैं, बहुत सारे स्थलों के चार स्थल दे दिए गए और नीचे कूट देकर पूछा गया है कि कौन से स्थल जो हैं वो अफगानिस्तान में हैं। तो हमें शुर्दगोई और मुंडीगाग जो है वो याद रख, रखना है। आगे देखते हैं भौगोलिक विस्तार के आधार पर सिंधु घाटी सभ्यता के नामकरण पर प्रश्न चिन्ह स्वाभाविक होता है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता पर ही सारी की सारी जो सभ्यता स्थल हैं वो केंद्रित नहीं थे, उसके बाहर भी हमें स्थल प्राप्त हुए हैं। जैसे कि सरस्वती नदी किनारे पाए गए हैं, तो क्या हमें सिंधु घाटी सभ्यता ना कहकर सिंधु सरस्वती कहना उपयुक्त होगा, क्योंकि इस सभ्यता के बड़े संख्या में पाए गए स्थल हैं। घग्गर हक हकरा नदी के किनारे थे, जिनको विद्वानों ने ऋग्वेद में वर्णित सरस्वती नदी के रूप में चिन्हित किया है, परंतु सिर्फ यह सभ्यता यहीं तक सीमित नहीं थी। अब जो सबसे सही नामकरण इसका लगता है वो है हड़प्पा सभ्यता, क्योंकि हड़प्पा से जुड़े पहले स्थल की खोज, जो पहला स्थल खोला गया खोजा गया था वो हड़प्पा ही था। तो उसी के आधार पर जितने भी इससे संबंधित होंगे तो इसको हड़प्पा सभ्यता ही कहा जाएगा। पुरातत्व के शास्त्रीय परंपरा के अनुसार इसको हड़प्पा सभ्यता कहा जाना सबसे उपयुक्त मालूम पड़ता है। हड़प्पा सभ्यता कहे जाने का निश्चित रूप से यह अभि अभिप्राय नहीं है कि यह सभ्यता सबसे पहले हड़प्पा में पन, पनपी थी। पनपना एक अलग चीज़ है और खोजना, चूँकि यहाँ पर सबसे पहले खोज हुई थी इस सभ्यता की, इसलिए यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता कहना इसको उपयुक्त होता है। अथवा इससे जुड़े सभी अन्य स्थल हड़प्पा के सामने रखते हों, तो ये चीज़ यहाँ पर नहीं मानेंगे। आगे देखते हैं हड़प्पा सभ्यता से जुड़े विशिष्ट पहचान। तो हड़प्पा से जुड़े अगर कहीं पर खुदाई हो रही है और लाल पर काले रंग के डिजाइन वाले मृतभांड जिन पर अधिकतर ज़्यादातर प्रतीक चिन्ह हैं, त्रिकोण या वृत्ताकार वाले टेराकोटा के टुकड़े जो वन टू फोर के अनुपात में बने ईंट तथा कुछ प्रस्तरीय और तांबे की वस्तुएँ अगर कहीं भी पाई जाती हैं तो हम ये मानकर चलते हैं कि यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता का एक स्थल है। जब कहीं भी ये सभी भौतिक सामग्री किसी एक स्थान पर पाई जाती है तो उसे हड़प्पा सभ्यता के स्थल के रूप में पहचाना जा सकता है। अब देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता को कम से कम तीन चरणों में देखा जा सकता है। आरंभिक हड़प्पा सभ्यता, पार परिपक्व हड़प्पा सभ्यता और उत्तर हड़प्पा सभ्यता। जो आरंभिक हड़प्पा सभ्यता है उसको क्षेत्रीयकरण भी कहते हैं।
और इसका जो समय पीरियड है तीन हज़ार तीन हज़ार दो सौ से लेके बत्तीस सौ बीसी तक। तो यह नगरीय जीवन के बीजारोपण का काल था और ये जो डेट है वो कार्बन डेटिंग पद्धति के आधार पर यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, उसी उन्होंने जो बताया था कार्बन डेटिंग के अनुसार। और परिपक्व हड़प्पा सभ्यता को एकीकरण कहते हैं, जो कि 2600 से 1900 बीसी है। स्थानीयकरण उत्तर हड़प्पा काल सभ्यता को कहते हैं, जिसमें नगरीकरण का जो है पतन होना शुरू हो जाता है और पतन का काल इसको कहते हैं, जिसका समय पीरियड है 1900 से 1300 बीसी। आगे देखते हैं जिम शेफर 1992 में नवपाषाण ताम्रपाषाण स्थल से हड़प्पा सभ्यता के पतन के काल के बीच की संपूर्ण अवधि को सिंधु घाटी परंपरा के रूप में वर्णित किया है। तो ये ती, तीन चरण हैं जिसमें हमें हड़प्पा के स्टार्टिंग, परिपक्व और उत्तर हड़प्पा सभ्यता दिखाई देती है। अब उत्पत्ति और उद्भव की बात करें तो उत्पत्ति और उद्भव में दो मत हैं, एक विदेशी मत और दूसरा है देसी मत। तो विदेशी मत वाले ये कहते हैं कि ये जो सभ्यता है हड़प्पा सभ्यता कहीं दूसरे सभ्यता से सम्मिलित है, यानी कि जैसे सुमेरियन हुआ और मिस्र हुआ, यहाँ के लोग आकर यहाँ पर सभ्यता का जो विकास होता है वो वहाँ के लोग आकर यहाँ पर करते हैं। तो सबसे पहले मत देखते हैं मेसोपोटामिया और सुमेरियन। ई जे एच मैके ने सुमेर के लोगों के आप्रवासन को सिंधु सभ्यता के उद्भव अभ्युदय का कारण बतलाया। दूसरी सभ्यताओं से आप्रवासन के पक्षधरों में D H Gordon, S N Kramer और मार्टिन व्हीलर है। व्हीलर के अनुसार लोगों के स्थानों लोगों के स्थान पर विचारों के आगमन को महत्वपूर्ण बतलाते हुए कहते हैं कि हड़प्पा वासियों के समक्ष एक मॉडल उपस्थित था जिसके आधार पर उन्होंने सभ्यता की रचना की, यानी कि विदेशी सभ्यता के लोग यहाँ पर आ गए, चूँकि उनको वहाँ पर जहाँ से वो आए थे उनका वहाँ पर बहुत ही डेवलप यानी नगरीय सभ्यता थी, तो एक मॉडल के रूप में वो पहले से ही जानते थे और यहाँ पर आकर उन्होंने उसी मॉडल के आधार पर जो है सभ्यता का विकास किया, ऐसा उनका मानना है व्हीलर का। आगे देखते हैं, ये तर्क बिल्कुल सही नहीं हो सकता कि मिस्र या मेसोपोटामिया की सभ्यता के आधार पर इन पार्वती सभ्यताओं का विकास हुआ होगा।
परंतु मतलब यहाँ पर ये तर्क बिल्कुल सही भी हो सकता है कि वहाँ के लोग आए होंगे, यहाँ पर जो सभ्यता है उसको डेवलप की होगी, की गई होगी, ये एक ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है। परंतु मेसोपोटामिया और हड़प्पा सभ्यता के बीच कुछ विभिन्नताएँ भी देखने को मिलती हैं, जिसके आधार पर यह मत बिल्कुल गलत साबित होता है। जैसे कि मेसोपोटामिया की लिपि कांस्य के उपयोग की अधिकता, आवासीय योजना, नहरों का व्यापक प्रयोग हड़प्पा सभ्यता से मेल नहीं खाते हैं। अगर ये वाली चीज़ें यहाँ से मेल खाते, यानी कोई एक चीज़ ना लेकर कम से कम तीन चार पॉइंट ऐसे होते जो मेसोपोटामिया से संबंध रखते, तो ऐसा मान लिया जाता कि ये वहाँ की सभ्यता से ही यहाँ पर डेवलप की हुई है। अब देसी मत में देखते हैं सोठी संस्कृति। अमलानंद घोष का अध्ययन पूर्व हड़प्पा काल यानी राजस्थान के विकसित सोठी संस्कृति पर केंद्रित था। उन्होंने झोब, क्वेटा, कालीबंगा, कोटदीजी, हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के पूर्व हड़प्पा कालीन नगर मृदभांडों की समानता के आधार पर सोठी संस्कृति को प्राक हड़प्पा संस्कृति का हिस्सा बताया। यानी कि उन्होंने जो प्राक हड़प्पा सभ्यता के स्थल थे उनका अध्ययन करते हुए उन्होंने बताया कि यह जो सभ्यता है वो देसी है, मतलब यहीं से उत्पन्न धीरे धीरे डेवलप होती गए, चीज़ों में परिवर्तन हुआ और उन्होंने नगरों का रूप ले लिया। तो इस हिसाब से उन्होंने अमलानंद जो घोष हैं उन्होंने ये बतलाया है। तो ये देसी उत्पत्ति हो या विदेशी हो तो इसमें बहुत ज़्यादा हमें नहीं जाना है, क्योंकि ये बहुत ही मतभेद का है और अभी हम किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुँच पाए हैं कि ये वास्तव में विदेशी सभ्यता से संबंधित है या देसी से संबंधित है। आगे देखते हैं हड़प्पा सभ्यता के कुछ प्रमुख केंद्रों का वितरण जो है वो हम मैप के माध्यम से देखते हैं, क्योंकि अगर हमें मैप के माध्यम से हम चीज़ों को याद रखते हैं तो हमें काफ़ी दिनों तक हम चीज़ को स्थलों को याद कर पाएँगे। साथ ही एग्ज़ाम में कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछे लिए जाते हैं जो हमें मैप के आधार पर ही हम उसको सही कर सकते हैं। तो देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं अफ़गानिस्तान वाले। तो मुंडीगाग और शुर्तगोई जो है दो जो है अफ़गानिस्तान में है। फिर देखते हैं पूरा उत्तर में मांडा है जम्मू कश्मीर में, और ये वाला जो है वो पूरा पाकिस्तान का है। तो पाकिस्तान में देखते हैं हड़प्पा है, नौशारो है, मोहनजोदड़ो है, कोट दीजी है, चहुंदड़ो है, गनेरी वाला है, सुत सुक्ता गेंदोर है, सुत का को है, बालाकोट है, अल्लाह दीनो है, आमरी है। तो ये पाकिस्तान में है प्रमुख, और भी हैं इसके अलावा, लेकिन ये प्रमुख हैं। अब देखते हैं पंजाब वाले। पंजाब वाले पंजाब में रोपड़ है, संगोल है, चकवाड़ा है, डरमजरा है, सराय खोला है। अब हरियाणा वाले में देखते हैं तो हरियाणा में सिसवल, मीताथल, बालू, राखीगढ़ी, बनावली, कुनाल कुनाल से चांदी के मुकुट प्राप्त हुए हैं, भिरना, ये सारे के सारे जो हैं वो हरियाणा में हैं। अब यूपी का देखते हैं। यूपी में मेरठ के पास आलमगीरपुर जो कि हिंडन नदी पर स्थित है। इसके अलावा यूपी में बड़ा गांव, हुलास, ये भी स्थल जो हैं वो हड़प्पा सभ्यता से संबंधित है। अब देखते हैं गुजरात वाले क्षेत्र में, तो गुजरात वाले क्षेत्र में एक कच्छ की खाड़ी के पास स्थित है और एक खंबात की। तो कच्छ की खाड़ी के पास जो है सुत सुरकोतड़ा, धौलावीरा, देसलपुर और खंबात की खाड़ी से संबंधित है लोथल, रंगपुर, कुंतासी, शिकारपुर, भक्ताराव और महगाम। तो ये कुछ नाम है। अगर हमने एक बार भी मैप देख लिया या फिर दो तीन बार वीडियो देख लिया तो हमें ये चीज़ बिल्कुल हमारे मस्तिष्क में एकदम ट्रेस हो जाएंगी, यानी छप जाएंगी। अब कुछ यहाँ पर प्रारंभिक हड़प्पा सभ्यता के प्रारंभिक चरण के कुछ केंद्र देखते हैं, यानी कि हड़प्पा सभ्यता डेवलप होने से पहले जो प्रारंभिक चरण हमें देखते हैं, देखने को मिलते हैं, वो कहाँ कहाँ देखने को मिलते हैं। तो यहाँ सबसे पहले शुरू करते हैं पाकिस्तान से। बालाकोट, निंदोवरी, कुल्ली, नाल, ये इम्पोर्टेंट है। मोहनजोदड़ो, नौशारो, जहाँ पर सिंदूर के साक्ष्य वगैरह मिलते हैं, नौशारो, गुमला, ली लीवन, रहमान ढेरी, ताराकई किला, तो ये कुछ पाकिस्तान में है। इसके बाद झाग है, सराय खोला है आदि। अब भारत के देखते हैं तो कुनाल है, बालू है, सिसवल है, राखीगढ़ी है, भिर्राना है, सोठी है, गगनवाला है, कालीबंगा है, बनावली है। हड़प्पा जो है वो पाकिस्तान में है, जलालपुर पाकिस्तान में है, कोट दीजी, आमरी ये भी पाकिस्तान में है।
अब यहाँ पर गुजरात वाले में देखते हैं, धोलावीरा है, सुर कोतड़ा है, नंगवाल, नंगवाला है और पादरी हैं। तो ये कुछ प्रारंभिक चरण के हड़प्पा सभ्यता के प्रारंभिक प्रारंभिक चरण के कुछ केंद्र थे। तो इस हिसाब से आज का वीडियो यहीं तक है। और अब हम देखेंगे कि जो भी प्रमुख स्थल हमने देखे थे उसका हम जो डिटेल में है, जैसे मोहनजोदड़ो, हड़प्पा हुआ, बनावली हुआ, रोपड़ हुआ, इनको हम विस्तार से देखेंगे और किस प्रकार से उनका स्ट्रक्चर था, किस प्रकार से उनके घर बने हुए थे, पूर्वी किला, पश्चिमी किला क्या था, इनको सभी डायग्राम के माध्यम से देखेंगे ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें समझ में आए। और अगर ये आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।